कैंसर का इलाज हुआ अब पेनलेस और ऐसा संभव हुआ साइबर नाइस S7 से देश की पहली साइबर नाइस S7 मेरट के मवाला रोड इस्थित वारेंटेस कैंसर हॉस्पिटल में मरीजों की सुविधा के लिए इस्थापित की गई है जालाईस मेरट की बुढ़ाना गेट चौकी के नजदीक स्वामी पाड़ा में रिटार्ड इंजिनियर के घर में घुसकर बदमासो ने बेटी अंज्यो की गला काट कर हत्या कर दी जबकि पत्मी सविता को भी गंभी रूप से घाल कर दिया हत्या को अंजाम देने के बाद बदमास घर में रखे जेवरात वे कैस्ट लूट कर ले गए इस लूट वे हत्या कंड का खुलासा उस वक्त हुआ जब छोटी बेटी डॉली घर पहुँची भीतर खून से लत्पत दोनों जन पड़े हुए थे अंजु की मौध हो चुकी थी जबकि सूचना पाकर पहुँची पुलिस ने सभीता को अस्पताल पहुँचाया इस लूट वे हत्या कंड की जांच के दाएरे में वे तीन पुताई करने वाले भी हैं जो वहां काम कर रहे थे लेकिन तीनों ही आज नहीं आये थे पुलिस आसपास के सीसी टीवी खंगाल रही है इस बारे में एस्पेसिटी आयश विक्रम सिंग ने फर्स्ट वाइड डॉट टीवी को यह जनकारी दी अधिक करीब साढ़े चार वजी के असपास अनक उत्वाली के व्रहां डीटों की विसस्टामी की एक लड़की है इसकी टकड़ दी गई है और वहां पे एक और लेडी है वहां पर पड़ी है वहां पर पढ़ी हुई है तो इसना मिलती पूल इसबार मौके पहुंचा गया पहुंच कर देखा पाया गया तो एक विड़की जिसका नाम अंजी बताया जा रहा है इसकी उम्रे करीब 26 वर्ष है तो उसका गला गले पर स्लिट का मार्टा पड़ी हुई थी महां पर और जो फगल में एक और मैला थी जिसकी वर्ष करीब को उम्रे का पैसर वर्ष है व क्या हुआ है तो उसके दार बताया गिया कि उसने ही यह किसी और नहीं किया है आपस में मार्पी का मामला नजर आ रहा है जो महिला है उसको भी हॉस्पिटल रिफर्ट किया गया गया और जो एफसेटी दौर बिला के जो अंचु की लिटका उसकी बॉड़ी को पेसरा मां इस खबर में फिलाल इतना ही आप देखते रिफास्बाइड.tv नमस्कार